नमस्कार दोस्तों, RBI के द्वारा समय समय पर जो एटीएम ट्रांजैक्शंस होते हैं उससे रिलेटेड रूल्स रेगुलेशंस को चेंज किया जाता है। तो प्रेजेंट में क्या सिचुएशन है, कॉस्ट कितना बड़ा है, इन सबको देखते हुए जो भी इंक्रीज करना है चार्जेस को लेकर, फीस को लेकर बदलाव किए जाते हैं। लेकिन यहां पर RBI ने वापस से जो एटीएम से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस हैं उसके फीस को बढ़ा दिया है, चार्ज को बढ़ा दिया है। यहां पर आप देख सकते हो ATM penetration to rise as RBI increases interchange charges. तो देखिए यहां पर बहुत सारे क्वेश्चन हैं कि जब चार्जेस की हम बात करते हैं तो एक तो होता है कस्टमर्स के ऊपर जो चार्ज लगाया जाता है, यहां पर एक और होता है जिसको कहा जाता है इंटरचेंज चार्जेस। इसका मतलब क्या हुआ, इसकी वजह से एटीएम का पेनिट्रेशन क्यों बढ़ेगा। तो जितने भी डाउट्स हैं, जो भी कुछ हो रहा है उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे यहां पर हुआ क्या है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने थर्सडे को ही परमिट किया है, देखना ध्यान रखना, परमिट किया है मतलब कि बैंक को ऑप्शन दे दिया है कि वो चार्जेस को बढ़ा सकते हैं related to cash and non cash. अब देखिएगा जब आप एटीएम जाते हो तो वहां पर दो तरह के आप ट्रांजैक्शंस कर सकते हो, एक होता है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, दूसरा होता है नॉन फाइनेंशियल। मतलब इसको कैश ट्रांजैक्शन भी कहते हैं, इसको नॉन कैश। जाहिर सी बात है अगर आप पैसे विड्रॉ कर रहे हो तो कैश ट्रांजैक्शन होगा, और अगर आप सिर्फ बैलेंस की इंक्वायरी कर रहे हो, पासवर्ड चेंज कर रहे हो, कुछ भी और कर रहे हो तो वो नॉन नॉन कैश ट्रांजैक्शन होता है। तो ये दोनों के ऊपर जो भी फैसिलिटी आप लेते हो एटीएम के माध्यम से, तो आपको यह भी पता होगा उसमें कुछ फ्री ट्रांजैक्शंस भी आपको दिए जाते हैं। आपका जो खुद का बैंक है उसके एटीएम पर आप कुछ फ्री ट्रांजैक्शंस ले सकते हो, दूसरे के बैंक के एटीएम पर कुछ फ्री ट्रांजैक्शन ले सकते हो, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन उसके बियॉन्ड अगर आप ट्रांजैक्शंस करते हैं एटीएम के अंदर तो वहां पर आपको कुछ चार्जेस पे करने पड़ते हैं। और वो चार्जेस क्या था, अब आप देख सकते हो कि पहले RBI ने कहा था कि आप मैक्सिमम बीस रुपए तक चार्ज कर सकते हो, और अब यहां पर कहा है RBI ने कि अब आप ट्वेंटी वन रुपीज चार्ज कर सकते हैं। अब देखने में बहुत ही छोटा अमाउंट लग सकता है, लेकिन इसके अंदर बहुत कुछ है, मैं आपको आगे बताऊंगा इंटर इंटरचेंज वगैरह क्या होते हैं। तो यहां पर आप 20 के बजाय 21 रुपए आपका चार्जेस लग सकता है, ऐसा यहां पर RBI ने अनुमति दे दी है। जरूरी नहीं है, अगर बैंक चाहे तो अभी भी आपसे उतना ही ले, लेकिन अनुमति दे दी गई है बैंक के द्वारा। अब RBI ने ऐसा किया क्यों, क्यों यहां पर चार्जेस बढ़ाए? बेसिकली RBI को यह लगा कि जो जनरल कॉस्ट है, मतलब ऑब्वियस सी बात है इन्फ्लेशन वगैरह आपको देखने को मिलता है, एसी वगैरह लगे रहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी चार्ज हो गया, गार्ड गार्ड के भी चार्जेस होते हैं, बहुत सारे जो चार्जेस हैं, जनरल कॉस्ट बढ़ रहा है, इसको देखते हुए। और दूसरा है यहां पर इंटरचेंज फी, ये भी हाई हो गया है, वो मैं आपको बताऊंगा आगे वीडियो में, ये इंटरचेंज फी होता क्या और ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एटीएम पेनिट्रेशन को लेकर। तो इन दोनों चीजों की वजह से यहां पर जो है RBI ने डिसाइड किया है कि ये इक्कीस रुपए हो जाएगा। और याद रखिएगा ये अभी नहीं होने वाला है, ये फर्स्ट जनवरी 2022 से इफेक्टिव होगा, मतलब अगले साल के शुरुआत से ये इफेक्टिव लागू में आ जाएगा। अब यहां पर क्वेश्चन ये है कि फ्री ट्रांजैक्शंस कितने मिलते हैं। फ्री ट्रांजैक्शंस अगर आप देखोगे तो जो पहले मिल रहा था सेम वैसा ही है। पहले क्या था, यहां पर हर महीने आपका खुद के बैंक के एटीएम से पांच ट्रांजैक्शंस आप कर सकते हो, पांच सब कुछ शामिल है उसके अंदर, चाहे फाइनेंशियल हो और नॉन फाइनेंशियल, कैश या नॉन कैश जो भी। तो यहां पर पांच ट्रांजैक्शंस आप कर सकते हो। अब इसका मतलब क्या हुआ, सपोज आपका SBI में आपका खाता है, सेविंग्स अकाउंट है, और इन्होंने आपको डेबिट कार्ड इशू किया है, तो sbi के किसी भी एटीएम से देश भर में आप पांच ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई चार्ज नहीं लगेगा। इसके अलावा सपोज आसपास आपके एसबीआई का एटीएम नहीं है तो आप दूसरे बैंक के एटीएम में जा सकते हो। सपोज आप पीएनबी के एटीएम में चले गए, आईसीआईसीआई बैंक के एटीएम में चले गए, तो वहां पर क्या है कि दो तरह से देखना है। अगर आप मेट्रो सिटीज में रह रहे हो, अब मेट्रो सिटीज कौन सी हैं, छह सिटीज याद रखना, दिल्ली, मुंबई, कल, कलकत्ता और चेन्नई, ये तो पता ही है। इसके अलावा हैदराबाद और बेंगलुरु, ठीक है। तो ये छह शहरों में जो मेट्रो सिटीज हैं वहां पर आपको तीन फ्री ट्रांजैक्शंस मिलते हैं दूसरे बैंक के एटीएम में, और जो नॉन मेट्रो सिटीज हैं वहां पर आपको पांच फ्री ट्रांजैक्शंस मिलते हैं दूसरे बैंक के एटीएम में। मतलब कि अगर आप नॉन मेट्रो सेंटर्स में रह रहे हो, सिटीज में रह रहे हो, तो वहां पर आपको टोटल दस ट्रांजैक्शंस फ्री मिलेंगे, पांच आपके खुद के बैंक के एटीएम वाला और पांच दूसरे के। और अगर आप मेट्रो सिटीज में रह रहे हो तो टोटल एट फ्री ट्रांजैक्शंस मिलेंगे, ठीक है। इसमें आपको कोई चार्ज नहीं लगेगा, एटीएम में जो भी आप चाहो वहां पर कर सकते हो, पैसा मत चुराने के अलावा कुछ भी वहां पर किया जा सकता है, आठ फ्री ट्रांजैक्शंस। अब हम समझेंगे कि ये इंटरचेंज फी क्या होता है। मैंने आपको एक रीजन बताया था ना यहाँ पर कि आरबीआई ने कहा है कि हमने इंक्रीज इसलिए किया है क्योंकि यहाँ पर इंटरचेंज फी भी हाई हो गया है। इंटरचेंज फी का सिंपल अर्थ ये होता है, जैसा मैंने आपको बताया, सपोज आपका कार्ड है एसबीआई का, ठीक है, आपका बैंक अकाउंट एसबीआई में और आपके पास कार्ड एसबीआई का है, तो अगर आप अपना ट्रांजैक्शन एसबीआई के एटीएम के बजाय सपोज आईसीआईसीआई बैंक के एटीएम में करते हो, ठीक है, तो यहां पर क्या होता है कि आपका कार्ड तो किसका है, एसबीआई का है, और आप ट्रांजैक्शन पैसा कहां से विड्रॉ कर रहे हो, आईसीआईसीआई बैंक के एटीएम से कर रहे हो। तो यहां पर फैसिलिटी किसका लिया आपने, फैसिलिटी ले लिया आपने आईसीआईसीआई बैंक का, लेना किसका था आपको, एसबीआई एटीएम का लेना था। तो यहां पर आईसीआईसीआई आपको क्यों फ्री में सर्विस थोड़ी देगी, तो इसके लिए क्या होता है, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक ने आपको यह सर्विस दिया है, इसके लिए एसबीआई जो है, जो बैंक है एसबीआई, वो कुछ पेमेंट देती है आईसीआईसीआई को। तो ये जो फी दिया जाता है एसबीआई के द्वारा आईसीआईसीआई को, इसको को कहते हैं इंटरचेंज फी। इंटरचेंज यहां पर चेंज हो रहा है, राइट, तो ये इंटरचेंज फी होता है। तो यहां पर क्या किया है आरबीआई ने अपने नए नोटिफिकेशन के अंदर फर्स्ट ऑफ अगस्त 2021 से, अगले दो महीने के बाद से, जो इंटरचेंज फी है वो पहले पंद्रह रुपए हुआ करता था सिर्फ, ठीक है, अब इसको बढ़ाकर कर दिया गया है सत्रह रुपए। ये किसके लिए है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के लिए। अगर आप कैश वगैरह विड्रॉ कर, ये देखो ये कस्टमर के ऊपर इंपैक्ट नहीं आएगा, कस्टमर के ऊपर तो वही वाला है बीस से इक्कीस रुपए जो हुआ है। यहां पर सिर्फ बैंक टू बैंक का जो फी है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस पर यहां पर एसबीआई को पंद्रह के बजाय आप सत्रह रुपए देने पड़ेंगे, और जो नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन अगर आप करोगे उस केस में एसबीआई कितना देगी, पांच रुपए से यहां पर इसको छह रुपए बढ़ा दिया गया है, तो अब छह रुपए देना पड़ेगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया हो। ये रिलेट करता है सिर्फ आपका bank to bank interchange fee की हम यहां पर बात कर रहे हैं। और देखिएगा इसके अंदर होता क्या है ना कि कई सारे जो बैंक थे जिनका विस्तार बहुत ज्यादा है, मतलब जिनका विस्तार काफी ज्यादा है, लोग यहां पर क्या होता था कि वो बैंक जैसे एसबीआई है, उसके उनके बहुत सारे कस्टमर्स हैं, तो उनके कई कस्टमर्स क्या करते थे, दूसरे बैंक के एटीएम से जो है विड्रॉ करने लग जाते थे। पहले क्या था, सब फ्री कर दिया था, आपको याद होगा पहले सरकार ने जो है RBI ने ये पूरा फ्री कर दिया था, कहीं से भी किधर भी विड्रॉ करो। लेकिन प्रॉब्लम क्या आ रही थी, एसबीआई के बहुत सारे कस्टमर आईसीआईसीआई बैंक में, एचडीएफसी बैंक में जाकर ट्रांजैक्शंस करते थे, जिसकी वजह से इंटरचेंज फी बहुत ज्यादा हैवी पे करना पड़ता था एसबीआई को, तो एसबीआई को लेकर लॉस होता था। तो यहां पर इस तरह के बैंकों के द्वारा बोला गया कि आप देखो ये जो फी है उसको कम करो, लेकिन जो दूसरे बैंक है उनका कहना है कि नहीं, यहां पर हमें ज्यादा फी चाहिए क्योंकि हम आपको ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इसी को लेकर अब यहां पर फाइनली डिसाइड किया गया है कि इसके अंदर भी फी बढ़ा दिया गया है, जिसकी वजह से ओवरऑल जो आप फी पे करते हो 20 से 21 किया गया है, वो भी एक कारण यहां पर आपको देखने को मिलेगा। तो ये हमेशा से एक बोन ऑफ कंटेंशन होता था बैंक और बैंक दूसरे बैंकों के बीच में और दूसरे कंपनीज के बीच में। आपको पता है ना, जो एटीएम की सर्विस है वो जरूरी थोड़ी है बैंक ही देगा। आपने व्हाइट लेबल एटीएम के बारे में सुना होगा, मैं आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में ये व्हाइट लेबल ब्राउन एटीएम के बारे में, ब्राउन लेबल एटीएम के बारे में। लेकिन यहां पर हमेशा ये दिक्कत देखने को मिलती थी, जो बाकी कंपनीज हैं जो सिर्फ एटीएम में कारोबार करती हैं, जैसे टाटा हो गया, टाटा का कोई बैंक नहीं है, लेकिन हाँ टाटा एटीएम सेटअप करती है, इंडी कैश आपने सुना होगा। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग चाहते थे कि ज्यादा उनके पास फी आए, इसी के लिए बार बार डिमांड किया जाता था। और ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से अब यहां पर पेनिट्रेशन ज्यादा होगा, फी ज्यादा मिलेगा, तो इस तरह की कंपनी जो है वो और ज्यादा एटीएम सेटअप करेंगी, रूरल एरियाज में एटीएम सेटअप करेंगी, क्योंकि अब उनको पास ज्यादा फी आएगा। इसीलिए कहा जा रहा है कि एटीएम पेनिट्रेशन भी देश में बढ़ सकता है इसकी वजह से। और याद रखिएगा अभी भी कैश का इस्तेमाल ऐसा कोई कम नहीं हुआ है। और यहां पर इसीलिए आपने देखा होगा कई सारे जो बैंक्स होते हैं वो डिस्करेज करते हैं, वो लोग हमेशा यही कहेंगे बैंक आपसे कि आप हमारे वाले एटीएम में इस्तेमाल करो, आप दूसरे के एटीएम में मत जाओ, क्योंकि उस बैंक को ये पेमेंट करना होता है इंटरचेंज फी के बारे में। अब यहां पर एक और चीज मैं आपको बताता हूं, ये जो भी डिसीजन लिया गया है ये 2019 में कमेटी सेटअप की गई थी under the chairmanship of VG Khanna, ठीक है, ये चीफ एग्जीक्यूटिव थे इंडियन बैंक्स एसोसिएशन के उस समय, और इन्होंने यहां पर कॉस्ट और इन सब चीजों को रिव्यू किया और रिकमेंडेशन दिया गया था इनके द्वारा 2020 में। तो RBI ने बोला है कि इन सारे रिकमेंडेशंस को हमने ध्यान से सुना, समझा और इसके हिसाब से जो चेंजेस लाना है वो हमने किया है। अब इस कमेटी के द्वारा देखिए कई सारे सजेशंस दिए गए थे, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल उन्होंने ये कहा कि पॉपुलेशन के हिसाब से हमें एटीएम के चार्जेस करने चाहिए। बेसिकली उन्होंने पॉपुलेशन को डिवाइड कर दिया। एक ये कहा कि अगर पॉपुलेशन 1 मिलियन से ज्यादा है और दूसरी जगह पॉपुलेशन जहां पर 1 मिलियन से कम है, मतलब 10 लाख से ज्यादा है, 10 लाख से कम है, अगर जहां पर 10 लाख से कम पॉपुलेशन है वहां पर जो फ्री ट्रांजैक्शन था उसको 5 से बढ़ाकर 6 कर देना चाहिए। मैंने आपको बताया था ना फ्री ट्रांजैक्शन 5 है, कहीं भी आप देख लो, तो यहां पर जहां पर पॉपुलेशन कम है, 1 मिलियन से कम है, वहां पर 6 कर देना चाहिए, और जहां पर पॉपुलेशन 1 मिलियन से ज्यादा है वहां पर 3 को ही जो फ्री ट्रांजैक्शन है दूसरे एटीएम से जो आप लेते हो वो सेम मेंटेन करना चाहिए। इसके अलावा उनके द्वारा यह भी बोला गया जो इंटरचेंज फी है जो बैंक के दोनों दो बैंक के बीच में होता है उसका प्राइस भी 15 रुपए से बढ़ाकर 17 रुपए कर देना चाहिए। और आपको दिख ही रहा है यहां पर RBI ने 17 रुपए इसको मान लिया है। और यहां पर जो लोकेशन है जहां पर 1 मिलियन से कम पॉपुलेशन है वहां पर 3 रुपए का हाइक कर देना चाहिए चाहे कोई भी ट्रांजैक्शन हो, लेकिन 3 रुपए का हाइक नहीं किया गया। आपने देखा है यहां पर जो हाइक है वो आपका 15 से 17 किया गया फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस में, और नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में 5 रुपए से 6 रुपए कर दिया गया है। तो यहाँ पर 2 रुपए का और यहाँ पर 1 रुपए का किया गया है। लेकिन ये जो कमेटी थी इन्होंने बोला था कि इसको 15 रुपए से बढ़ाकर 18 कर दो और इसको 5 रुपए से बढ़ाकर 8 रुपए कर दो, लेकिन थोड़ा सा ही इंक्रीज किया है RBI ने। अब RBI का क्या कहना है इसको लेकर, RBI ने कहा कि हमने कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट को एग्जामिन किया और इसके हिसाब से डिसीजन लिया है, क्योंकि RBI ने कहा कि अगस्त 2012 में इंटरचेंज फी जो है उसके स्ट्रक्चर में चेंज किया गया था 2012 में, इंटरचेंज जो फी मैंने आपको बताया, और जो कस्टमर्स पे करते हैं 20 रुपए 21 रुपए आप जब पे करेंगे, ये हमने 2014 में रिवाइज किया था इस रेट को, अब जाकर यहां पर रिवाइज किया गया है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब एटीएम की मैं बारे में बा, बात बता देता हूं आपको। भारत के अंदर आप देखोगे तो 2 लाख से ज्यादा एटीएम है। On site ATM, on site का मतलब क्या होता है, बैंक है, ज्यादातर बैंक के बाहर ही आपको एटीएम मिल जाते हैं, उसको ऑन साइट कहते हैं। तो 1,15,000 एटीएम ऑन साइट एटीएम है और करीब 97-98,000 ऑफ साइट, मतलब अकेले सिर्फ एटीएम है जहां पर यह आपको आंकड़ा देखने को मिलेगा। और 90 करोड़ डेबिट कार्ड इस समय इशू किए हुए हैं मार्केट के अंदर। इसके अलावा व्हाइट लेबल एटीएम मैं आपको आगे बता दूंगा, उसकी भी संख्या 25,000 के आसपास है। मतलब आप कह सकते हो 2,40,000, 2,50,000 के आसपास टोटल एटीएम देश के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। और रूरल एरियाज में अभी भी कमी है, रूरल एरियाज सिर्फ 20% ही एटीएम जो है वो रूरल एरियाज में, और आपको पता है हमारी पॉपुलेशन ज्यादातर रूरल एरियाज में रहती है आज के डेट में भी, तो 20% ही एटीएम रूरल एरियाज में देखने को मिलेंगे। और इसी की वजह से यहां पर अब बताया जा रहा है कि जो इंटरचेंज फी और ये सारी चीजें की गई हैं, यहां पर एटीएम का पेनिट्रेशन उस तरह के एरियाज में भी बढ़ सकता है, ऐसा अभी के लिए बताया जा रहा है। अगर हम एटीएम की बात करें, भारत में सबसे पहला एटीएम 1987 में एचएसबीसी के द्वारा लगाया गया था। एचएसबीसी क्या है? Hong Kong Shanghai bank corporation, ध्यान रखिएगा। तो मुंबई के अंदर सबसे पहला एटीएम लगाया गया था और उसके अगले 12 साल के अंदर 1500 एटीएम आपके लग गए थे देश भर के अंदर 1997, अ, अ, 2000 आते आते। और 1997 में पहली बार ऐसा हुआ था जब पहला नेटवर्क ऑफ शेयर्ड एटीएम को अलाउ किया गया इंडियन बैंक्स एसोसिएशन के द्वारा। कहने का मतलब है कि आपका अकाउंट किसी दूसरे खाते, दूसरे बैंक में है और आप एटीएम ट्रांजैक्शन किसी दूसरे बैंक का कर रहे हो। तो पहली बार 1997 में इस तरह की सुविधा लाई गई थी जिसको कहा गया स्वाधान। अब जाने से पहले मैं आपको जल्दी से व्हाइट लेबल, देखो व्हाइट लेबल बहुत ही सिंपल है। व्हाइट लेबल एटीएम किसी बैंक के द्वारा नहीं ऑपरेट किया जाता है, ये एक प्राइवेट कंपनी होती है, जैसे टा-, टाटा का आप देख पाओगे इंडी कैश, ये लोग यहां पर जो है इस तरह के एटीएम को चलाते हैं, मतलब फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। यहां पर अगर आप सपोज आईसीआईसीआई बैंक का आपने कार्ड ले गए और यहां से पैसा विड्रॉ किया, तो आईसीआईसीआई बैंक क्या करेगी, वो अपनी तरफ से टाटा को यहां पर कितना रुपए देगी, अब 17 रुपए यहां पर इंटरचेंज फी के तौर पर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये आपका ध्यान रखना है, इसको व्हाइट लेबल एटीएम कहते हैं, ये किसी बैंक के द्वारा ओन नहीं किया जाता। ब्राउन लेबल एटीएम क्या होता है, ये बैंक का एटीएम होता है लेकिन इसको आउटसोर्स कर दिया जाता है, दूसरे किसी पर्सन को दे दिया जाता है, कंपनी को दे दिया जाता है कि आप ऑपरेट करो। जैसे कि एसबीआई है, वो SBI का एकदम वैसा ही एटीएम होगा, आपको लगेगा ये SBI का ही एटीएम है और उसी का होता है, SBI का बोर्ड वगैरह होगा, सब कुछ होगा, लेकिन इसका जो ऑपरेशन है किसी कंपनी को दे दिया जाता है, किसी कॉर्पोरेशन को दे दिया जाता है, उसकी देखभाल वगैरह, कैश डालना निकालना सब कुछ वो करे, लेकिन सब कुछ SBI का ही वो एटीएम एक तरह से रहता है वो, ठीक है, उसको ब्राउन लेबल एटीएम कहते हैं। तो कंक्लूजन में दोस्तों कह सकते हैं कि डिमांड फॉर कैश अभी भी कस्टमर्स में आपको देखने को मिलेगा, स्पेशली रूरल एरियाज वगैरह में, क्योंकि यहां पर आप देखोगे जो कैश है इकोनॉमी के अंदर वो अभी भी तेजी से बढ़ता जा रहा है। इसमें हमें लग रहा था कि डिजिटल आने से कोई कैश में कमी आ जाएगी, ऐसा होता हुआ दिख नहीं रहा है। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों रिगार्डिंग एटीएम ट्रांजैक्शन में जो चार्जेस किए गए, मैंने बहुत ही ओवरऑल कॉम्प्रिहेंसिव वे में सब कुछ आपको बताने की कोशिश की। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं। पहला एटीएम तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन क्या बता सकते हो पहला मोबाइल एटीएम? आपने देखा होगा ना कि एटीएम कई सारे ऐसे भी होते हैं कि व्हीकल पर लगे रहते हैं, वो मोबाइल एक जगह से दूसरे रूरल एरियाज में जाते हैं, वहां पर जब जाता है तो लोग कैश विड्रॉ कर सकते हैं उस एटीएम से। तो पहला मोबाइल एटीएम किसके द्वारा यहां पर लॉन्च किया गया था, किस बैंक के द्वारा? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही। अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और अगर आपको इकोनॉमी पढ़ना है तो ये कोर्स जरूर ज्वाइन करिए, या फिर किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो study I Q dot com या फिर हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.